केहते हैं ना कि होसले की कोई उम्रे नहीं होती और जिन्दगी आप कुछ राहे जतनी भी मुश्किल दे अगर आप उसका जटकर सामना करते हैं तो उस मुश्किल से पार पा सकते हैं कुछ ऐसे होसले की जीती जागती मिसाल है दस साल का ये बच्चा जिसकी चर्चा हर तरफ है दस साल की उम्र में इस बच्चे के सिर से पिता का ये साया उठ चुका है मा छोड़ कर जा चुकी है लेकिन ये हालातों के आगी हारा नहीं आज अपना और परिवार का पेट पानने के लिए सडक पर मौजूद है और दस साल की उम्र में रेड़ी लगा कर अपना गुजारा कर रहा है दिल्ली के तिलक नगर के सडक किनारे रोल बेचते इस बच्चे की कहानी इतनी प्रेड़ना दायक है कि बड़े-बड़े सेलिबरिटीज अब इसकी मदद के लिए आ गया है दस साल का जस्प्रेड अपने पता की मौद के बाद अपनी बुआ और चाचा की साथ रह रहा है साथ में बड़ी बहन भी है जिसकी पढ़ाई के लिए वो रेड़ी लगा रहा है बच्चे की वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल होने के बाद देश विदेश उसे मदद पहुँच रही है बिजनसमेन आनंद महिंद्रा ने भी पढ़ाई का खर चुठाने की बात कही तो वहीं अर्जुन कपूर भी अब इसकी मदद के लिए सामने आए है अर्जुन कपूर ने अपने सोशल मीडिया आकाउंट पर लिखा की मैं इस दस साल की बच्चे को सलाम करता हूँ जिसने अपने पैरों पर खड़े होने और अपने पता के निधन के दस दिनों के बाद ही उनका काम सभालने का साहस दिखाया मुझे उसकी या उसकी बेहन की पढ़ाई में अपना योगदान देना चाहता हूँ अगर किसी को उसका पता हो तो मुझे जरूर बताए जस्प्रीत अभी छटी क्लास में पढ़ता है और पढ़ाई करने के साथ साथ यह रेडी लगा कर अपना बिजनेस भी कर रहा है जिसमें बाकी का परिवार भी जुटा है वी जो वारल होने के बाद दिलक नगर के विधायक ने भी मदद की तो वहीं लोग भी जादा से जादा रेडी परा कर उसकी आंदनी बढ़ाने में मदद कर रही है ब्यूरो रेपूट जी मीटिया